अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। जी तो दोस्तों, आज मेरे हाथ में आप देख रहे हैं mandelac acid serum है, जेनफार्म लाइफ साइंसेस का ये सीरम है, ये उनकी प्रोडक्ट है। इसमें mandelac acid जो है वो ट्वेंटी परसेंट है। आजकल इसकी बड़ी हाइप बनी हुई है, सब लोग इसको बाय भी कर रहे हैं और इसके हवाले से कुछ बैड रिव्यूज़ भी हैं, वो भी मैं आप लोगों के साथ आगे चल के शेयर करूँगी। और साथ में आपको बताते चलूँ कि इसकी जो एक वीडियो है, इसका रिव्यू मैं आप लोगों के साथ पहले भी शेयर कर चुकी हूँ, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसको बाय करना चाहिए या नहीं। तो ये इसका सेकंड अपडेट है, क्योंकि जो पहली वीडियो मैंने बनाई थी वो मैंने तकरीबन चार से पाँच माह इस्तेमाल किया था, तो मुझे जो है उसका रिज़ल्ट भी मिले थे। और फिर ग्रेजुअली जो है एक इस्तेमाल से हमने डेली के यूज़ पर कैसे आना है वो मैंने आपके साथ अपनी जो है फीडबैक, अपना एक्सपीरियंस शेयर किया था। अब इसको इस्तेमाल करते हुए वो वाली, अब इनकी पैकिंग भी चेंज होगी, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब ये पैकिंग इनकी पहले एक सिंपल थी, ये इस तरह ऊपर नहीं बना हुआ था, सिंपल ये वाला इसकी जो कैप थी ऊपर ये स्टील में नहीं था, वो सिंपल इनकी बॉटल थी। ये सेकंड टाइम मैंने परचेज़ की थी ये वाली बॉटल और अभी तक मैं इसको इस्तेमाल कर रही हूँ और तकरीबन मुझे एक साल से ऊपर हो गया है ये mandelac acid serum इस्तेमाल करते हुए। तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी अपना अपडेट शेयर कर दूं कि आपने मुख्तलिफ साइट्स पर देखा होगा, जब भी आप बाय करने जाते हैं तो हम सबसे पहले रिव्यूज़ देखते हैं कि अगर किसी ने इस्तेमाल किया है तो उसको ये कैसा लगा है। जी तो दोस्तों, इसमें क्योंकि ट्वेंटी परसेंट जो है वो mandelac acid शामिल किया गया है, बेसिकली ये होता है स्किन पीलिंग के लिए इस्तेमाल होता है, इसको हम केमिकल पील कह सकते हैं। सीरम की शक्ल में जो है आपकी डेड स्किन लेयर जो है वो ये उसको रिमूव करने में मदद करता है। ये सीरम, इसके एप्लीकेशन से जो है हमारी डेड लेयर जो है स्किन की वो रिमूव होती रहती है और नीचे से जो हमारी हेल्दी और ग्लोइंग स्किन जो है वो रिवील होती है। और इस तरह से जो है हमारी स्किन हमेशा जो है वो ग्लोइंग लगती है और जो है हमारा skin tone भी पहले से थोड़ा सा इम्प्रूव हमें नज़र आता है और हम कहते हैं कि जी हमें इसके रिज़ल्ट मिल रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ कुछ लोगों को ये मसले भी आ रहे हैं। मैंने इसको बाय करने के बाद, इस्तेमाल के बाद, अपना रिव्यू देने के बाद भी मैंने मुख्तलिफ साइट्स पर इसको चेक करती रहती हूँ, तो लोगों का कहना ये है कि उनकी जो स्किन है वो जल गई है। कुछ लोग कह रहे हैं इसका कोई फ़ायदा नहीं है, कुछ लोग कह रहे हैं जी स्किन जलने के बाद जो है वो डार्क स्पॉट आ गए हैं, कुछ लोग कह रहे हैं स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है। तो मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगी कि ये देखें, ये केमिकल पील है, ये mandelac acid है, इसमें ट्वेंटी परसेंट इसमें वो शामिल किया गया है। तो इसको इस्तेमाल करने का एक तरीका है। मैं अब यहाँ पे सेकंड अपडेट का मतलब मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद ही मेरा ये है कि आपने इसको इस्तेमाल करना है, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, ये एक अच्छी प्रोडक्ट है। क्योंकि आप अपने इसको इस्तेमाल कैसे करना है थोड़ा सा आपको बता दूँ। पहली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आपने हफ्ते में पहले, जब आपने नया नया शुरू करना है तो हफ्ते में पहले आपने दो बार इस्तेमाल करना है।
फिर तीन बार कर लें। आहिस्ता आहिस्ता इसका इस्तेमाल बढ़ाना है और फिर आप इसको रोज़ाना भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो है ये ये इन लोगों ने अपनी वेबसाइट पे इसको इस तरह से रिकमेंड किया हुआ है, वहीं से देखकर और फिर मैंने अपना इस्तेमाल ग्रेजुअली इस तरह से बढ़ाकर देखकर मुझे कोई नुकसान नहीं हुआ, रिज़ल्ट भी अच्छे मिले, तो मैंने वो वीडियो आप लोगों के साथ शेयर की थी। लेकिन अब यहाँ पे आपको पता चलेगा कि मेरा जो सेकंड वीडियो बनाने का मकसद है वो असल में ये है कि जब मैंने इसको इस्तेमाल करते हुए छः से आठ महीने में मुसलसल इस्तेमाल करने से हुआ क्या कि जो डेड स्किन थी वो इतनी रिमूव हो रही थी, मेरी जो असल स्किन थी वो ऐसा ऐसा ड्राई होना शुरू हो गई थी, फ्लैकी स्किन हो गई थी। ऐसे लगता था जैसे स्किन जो है वो उतरी हुई है, वो जो है ना ड्राइनेस इतनी ज़्यादा फील होती थी कि मैं अगर कोई क्रीम कोई चीज़ लगाती थी तो इस तरह से रब करने से जो वो स्किन उतरती हुई फील होती थी और बिल्कुल क्लीन नहीं हो रही थी स्किन, तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी। फिर मैंने क्या किया कि इसको कुछ अरसे के लिए मैंने छोड़ दिया, कुछ अरसे के लिए मतलब कह लें एक हफ़्ते के लिए मैंने इसको इस्तेमाल नहीं किया, फिर एक हफ़्ते में मैंने एक एक दफ़ा दो दफ़ा इस्तेमाल कर लिया, फिर मैंने इसको छोड़ दिया, फिर अगले हफ़्ते में एक दो दफ़ा मैंने इस्तेमाल किया। तो इस तरह से मेरी जो स्किन है वो ज़्यादा अच्छी होना शुरू हो गई। तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ इसका जो है शेयर कर दूं, आप लोगों को बताना भी ज़रूरी है क्योंकि मैंने ही रिकमेंड किया था अपनी पहली वीडियो में कि आप इसको ले सकते हैं। और सेकंड टाइम मैं कह रही हूँ कि इसको इस्तेमाल करें लेकिन अपनी स्किन के हिसाब से करें। मे बी कि आप इसको, कुछ लोग इसको रोज़ाना इस्तेमाल करें और उनकी स्किन जो है वो उनको अच्छे रिजल्ट दे। हो सकता है मेरी तरह जैसे मैंने इसका जब मुसलसल इस्तेमाल किया तो मेरी स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा ड्राई होना और फ्लैकी होना शुरू हो गई, तो मैंने इसको छोड़ दिया। तो लेकिन ये अच्छी चीज़ है, डेड स्किन रिमूव करती है। और साथ ही मैंने बाकी के और भी सीरम है उनके मैंने रिव्यूज़ भी देने हैं। किसी भी किस्म का जो सीरम है मैंने उनमें ये फील किया है कि जो एसिडिक है, मतलब हाइलुरोनिक एसिड और जो है विटामिन सी के अलावा जो बाकी हैं, विटामिन सी हाइलुरोनिक आप रोज़ाना इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं है। जैसे mandelac acid है, सैलिसिलिक एसिड है, एसिडिक जो बाकी के सीरम हैं उनको आपने डेली यूज़ नहीं करना है, बीच में आपने थोड़ा सा गैप देना है अपनी स्किन को। आप हफ्ते में उनको अगर तीन से चार बार इस्तेमाल करती हैं तो बीच में दो तीन दिन छोड़ दें, दो दिन यूज़ ना करें, एक दिन इस्तेमाल कर लें, फिर दो दिन ना करें, फिर एक दिन कर लें, या तीन दिन ना करें फिर एक दिन कर लें। तो इस तरह से आपकी जो स्किन है वो ख़राब भी नहीं होगी और जो उस सीरम के जो फ़ायदे हैं वो भी डबल हो जाते हैं। और ये मेरा एक्सपीरियंस है, इसको इस्तेमाल करते मुझे तकरीबन एक साल हो गया है और और भी किस्म के मैं अभी सीरम यूज़ कर रही हूँ तो उनका भी मैंने डिफरेंट तरह से इस्तेमाल करके देखा है, डेली भी किए हैं और कुछ दिन छोड़ के भी, तो उनके रिव्यूज़ भी आपके साथ शेयर करूँगी। फ़िलहाल इसका मैं अपडेट देना चाह रही थी कि आपने ये mandelac acid जो जेनफार्म लाइफ साइंसेज़ की एक प्रोडक्ट है, काफ़ी इसको फेम भी मिली है, लोगों ने इस्तेमाल भी किया है।
बीच में एक्सेप्शनल केसेस हो सकते हैं कि किसी की स्किन को ये सूट ना किया हो, क्योंकि हर एक की जो स्किन है वो अलग तरीके से रिएक्ट करती है हर एक प्रोडक्ट की तरफ। तो मेरी तरफ से इसको येस है, आपने इसको इस्तेमाल करना है, लेकिन इसका इस्तेमाल करने का तरीका आपका सही होना चाहिए। पहली बात तो ये है कि जो भी एसिडिक आप सीरम इस्तेमाल करते हैं आप रात को इस्तेमाल करें, नाइट केयर में इनका इस्तेमाल करें, ठीक है जी। नाइट केयर में आपने सबसे पहले mandelac acid serum लगाना है, उसके बाद हाइलुरोनिक सीरम लगा लें, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा हाइड्रेशन की ज़रूरत होती है, ये स्किन को ड्राई करता ही करता है, तो उसके लिए हमने हाइलुरोनिक सीरम का इस्तेमाल करना है, मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल करना है और दिन के टाइम पे हमने सन ब्लॉक ज़रूर इस्तेमाल करना है। अगर इस तरह से आप इसको इस्तेमाल करती हैं तो इसके जो फ़ायदे हैं, जो हाइलुरोनिक सॉरी ये जो mandelac acid जो ट्वेंटी परसेंट है उसको हमारा इस्तेमाल करने का जो मकसद है वो फिर ही हमें मिलेगा अगर हम इसको सही तरह से इस्तेमाल करेंगे। तो एक दफ़ा फिर आपको बता दूं कि इसका सही इस्तेमाल ये है, मैंने ये दूसरा अपडेट बनाया है एक साल के इस्तेमाल के बाद जो मैंने सीखा है वो ये है कि आप इसको इस्तेमाल करें। पहले शुरू में आपने हफ्ते में एक दिन इस्तेमाल करना है। आपकी स्किन ने आपको बताया कि ठीक है, स्किन को कोई रिएक्शन नहीं हुआ, इसका मतलब आप ये अपनी स्किन के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आपने हफ्ते में दो बार इस्तेमाल करना है, फिर नहीं करना है। उसके बाद आपने हफ्ते में तीन बार करना है और मैं रिकमेंड करूँगी कि तीन बार से ज़्यादा इसको इस्तेमाल ना करें। ज़्यादा से ज़्यादा आप ये कर सकते हैं कि दो दिन इसको लगाएं और तीन दिन बीच में छोड़ दें, दो दिन लगा लें फिर तीन दिन छोड़ दें, या फिर आप एक कंफर्म रख लें कि दो दिन ही लगाना है। मकसद ये है कि आपने इसको कंटिन्यूसली जो है अपनी स्किन के ऊपर अप्लाई नहीं करना है। ए, कोई एक आप इसका जो है एक रूटीन बना लें कि मैंने तीन दिन के बाद जो है एक बार ये mandelac acid serum जो है वो रात को अप्लाई करना है। इससे क्या होगा कि आपकी जो डेड स्किन है वो भी रिमूव होती रहेगी और इसका ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से जो स्किन ड्राई हो जाती है वो प्रॉब्लम भी आपके साथ नहीं होगी। स्किन जो है वो जो कुछ लोग कह रहे हैं जल गई है वो वाली प्रॉब्लम भी नहीं होगी। साथ एक टिप है आप लोगों के लिए कि इसको तो आप इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है जी, वो करें आप, लेकिन हफ्ते में एक बार आपने माइल्ड एक्सफोलिएशन सॉफ्टली जो है अपनी स्किन को स्क्रबिंग ज़रूर करनी है। किसी भी तरह से अपनी स्किन की एक्सफोलिएशन कर लें, स्क्रबिंग कर लें, किसी होम रेमेडी को फॉलो कर लें, या अगर आपके पास कोई भी स्क्रब पड़ा हुआ है तो उसकी मदद से आप अपनी स्किन को जो है एक्सफोलिएशन ज़रूर करते रहें। उस तरह जो है ना हमें डेड स्किन को रिमूव करने का जो है मौका मिलेगा, अच्छी तरह से डेड स्किन जो है वो रिमूव हो जाएगी, तो उस तरह से जो हमारे चेहरे के ऊपर जो है वो फ्लैकी स्किन वो नज़र नहीं आएगी। ठीक है जी, तीन चार चीज़ें हैं, मुसलसल इस्तेमाल ना करें, कुछ दिन छोड़कर एक दो दफ़ा इसको इस्तेमाल करें, हफ्ते में एक बार स्क्रबिंग ज़रूर करें, दिन के टाइम पर सन ब्लॉक का इस्तेमाल ज़रूर करें और कोशिश करें कि mandelac acid serum को आप अपनी नाइट जो है स्किन केयर रूटीन में शामिल करें, फिर ही आपको इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हासिल होंगे। और दोस्तों वाकई ही ये काम करता है।
मेरी स्किन एक्नी स्किन है, मुसलसल अपनी स्किन की केयर करने से जो है मैंने अपनी जो है एक्नी पे काफ़ी हद तक काबू पा लिया है। इससे आपकी एक्नी भी ठीक होती है, इससे आपकी स्किन ग्लोइंग होती है, इससे आपका जो skin tone है वो इम्प्रूव होता है। लेकिन वही बात है कि इसको अगर आप सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो ही आपको इसके जो है सारे के सारे फ़ायदे मिलेंगे। तो I hope आपको मेरी ये अपडेट, मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं आप लोगों को बता सकूं कि ये चीज़, ये प्रोडक्ट अच्छी है, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, किस तरह से इस्तेमाल करना है। अभी भी अगर कोई चीज़, कोई डाउट रह गया हो तो प्लीज़ आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर बताऊंगी और मुझे खुशी होगी कि अगर मेरी वजह से आप लोगों को कोई फ़ायदा मिलता है तो। तो I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। एक बार फिर आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में एक नए ब्रांड के साथ, नई प्रोडक्ट, एक नए रिव्यू के साथ या फिर एक अच्छी सी होम रेमेडी के साथ। तब तक ले bye bye, thanks for watching.